गाइस ये वीडियो देखने के बाद आपके दिमाग की बत्ती गुल होने वाली है, क्योंकि आज हम इस वीडियो में दुनिया के खतरनाक और मजेदार इनोवेटिव ROBOTIC एनिमल देखेंगे, जो दिखने में भले ही हमें रियल एनिमल जैसे दिखेंगे, लेकिन इनके काम और ताकत देखकर आप दंग रह जाओगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अपने चप्पल जूते उतार कर ईयरफोन को टाइट कर चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस वीडियो में आपके होश उड़ने वाले हैं। तो चलो अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो और हमारे इस अतरंगी दुनिया की सैर करने के लिए हमारे रोलर कोस्टर में बैठकर अपनी अपनी कुर्सी को टाइट से पकड़ लो। अच्छा बताओ गाइस, ये उड़ता हुआ रोबोट किसकी तरह दिखाई दे रहा है? जी हाँ बिल्कुल, ये एक चमगादड़ की तरह दिखाई दे रहा है, लेकिन जनाब इसका नाम फ्लाइंग फॉक्स दिया गया है। इस कमाल के रोबोट को यूएस के फेस्टो बायोनिक में बनाया गया है। ये बिल्कुल एक रियल चमगादड़ की तरह उड़ सकता है और उल्टा भी लटक सकता है। अगर आप भी इस चमगादड़ को रात में लटकते हुए देखेंगे तो आपकी आंखें भी धोखा खा जाएगी। इसके विंग्स को इलास्टन फैब्रिक से बनाया गया है, जो कि काफी लाइट वेट और ड्यूरेबल होता है, लेकिन फिर भी अगर इसके फैब्रिक को कोई भी डैमेज पहुंचता है तब भी यह रोबोट बिना गिरे उड़ता रहेगा। साथ ही इसकी दोनों आंखों में एचडी कैमरा के साथ ही और भी कई गजब के सेंसर लगे होते हैं, जैसे कि जनाब टारगेट सेंसर, प्रेशर सेंसर और ऑब्स्टेकल अवॉइडेंस सेंसर, ताकि वो किसी भी ऑब्जेक्ट को टकराने से पहले ही अपना रास्ता बदल सके। सच में यार ये काफी जबरदस्त इनोवेटिव रोबोट है, है कि नहीं? अब इस अजीब से दिखने वाले जानवर को देखकर आपको किसकी याद आ रही है? नहीं समझे तो मैं आपको बता दूं गाइज, इस रोबोट को सैलेमेंडर जो कि एक एम्फीबियन जानवर है उसी का रूप दिया गया है। ये रोबोट भी बिल्कुल उसी की तरह क्रॉल कर सकता है और यह भी सैलेमेंडर की तरह ही सिर्फ जमीन पर ही नहीं पानी में भी स्विम कर सकता है। इस कमाल के रोबोट को स्विट्जरलैंड के एफआईटी के एक साइंटिस्ट ने बनाया था और इसके ऊपर लगे स्केलेटन को थ्री डी प्रिंटर से बनाया गया है, इसलिए जब इसे एक्सरे की मदद से देखते हैं तो ये बिल्कुल एक रियल सैलेमेंडर की तरह मूव करता हुआ नजर आता है। इसकी चाल वाकई में काफी लाजवाब है, जिसे देखने के बाद कोई भी इसे रोबोट नहीं बोल सकता। खैर आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। अब इस कूदने वाले जानवर को भी आप सभी जानते ही होंगे। जी हाँ बिल्कुल, ये एक कंगारू है जो कि एक जगह कभी टिकता ही नहीं है, लेकिन अगर आप इस जानवर से पंगा लेने चले गए तो जनाब ये अपने लात से आपको कहीं और भी पहुंचा सकता है। तो गाइस फेस्टो कंपनी ने कंगारू के रूप का एक बायोनिक रोबोट बनाया है। ये रोबोट कंगारू भी 40 सेंटीमीटर तक की हाइट तक कूद कर एक ही जंप में 80 सेंटीमीटर तक की डिस्टेंस कवर कर सकता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये एक जंप के पावर को स्टोर करके दूसरे जंप में उस पावर को यूज कर सकता है, जिससे यह बिना किसी दिक्कत के काफी ज्यादा जंप लगा सकता है। और इस रोबोट कंगारू का कुल वेट भी 7 किलो का ही होता है। अब जैसे कि आप जानते हैं कि चींटियां कितनी ज्यादा मेहनती होती है और यह कभी भी अकेले नहीं रहती। जहां पर भी यह रहती है इनकी एक पूरी बस्ती वहीं पर एक साथ रहती है और ये अपने साथ सभी काम को मिलजुल कर करते हैं। इसलिए ही जनाब फेस्टो कंपनी ने इस बायोनिक एंट को क्रिएट किया है। लेकिन हाँ जनाब, ये रियल चींटियों की तरह छोटी छोटी नहीं होती, बल्कि यह अपने हाथ के बराबर की होगी, इसलिए इनको कम समझने की भूल मत करना। और इनकी खासियत यह है कि ये बाकी चींटियों की तरह ही एक दूसरे से बातें करने के साथ ही मिलजुल कर काम भी करती है। और जनाब, इनमें इतनी ताकत होती है कि ये इस तरह से किसी भी चीज को एक जगह से दूसरी जगह कर सकती है। और साथ ही इन एंट्स को थ्री डी प्रिंटर से डिजाइन किया गया है, जिससे ये दिखने में काफी शानदार दिखाई देती है। तो चलो गाइज अब इस बर्ड को देख लेते हैं। क्यों लग रही है ना बिल्कुल असली। मैं भी एक बार के लिए इस बर्ड को रियल समझ बैठा था, लेकिन नहीं, बाद में पता चला दोस्तों ये तो ROBOTIC ईगल है। इस बर्ड का टोटल वेट 750 ग्राम होता है, जो कि इसे आसानी से आसमान की ऊंचाइयों में उड़ने में मदद करता है। और इस बर्ड को 45 से 60 मिनट में फुल चार्ज करके सिर्फ 12 से 15 मिनट तक ही उड़ाया जा सकता है। इसका ये फीचर आपको थोड़ा डिसअपॉइंट कर सकता है, लेकिन इस ROBOTIC बर्ड को एयरपोर्ट से बर्ड्स को दूर रखने के लिए बनाया गया था, क्योंकि इस ईगल की वजह से बर्ड्स एयरपोर्ट के आसपास मंडराने से डरती है, ताकि प्लेन्स के टेक ऑफ और लैंडिंग के समय इन बर्ड्स को कोई हार्म ना पहुंचे। और ये 17 फीट पर सेकंड की स्पीड से काफी तेजी से उड़ सकता है। साथ ही आप इस बर्ड को इसके रिमोट से 500 मीटर तक के रेंज में आराम से उड़ा सकते हैं। अगर आपको ये बर्ड आसमान में उड़ते हुए दिख जाए तो आप इसे पहचान पाएंगे कि नहीं, कमेंट करके जरूर से बताना। गाइज इस इनोवेशन को देखकर आपके होश उड़ने वाले हैं, क्योंकि जनाब हमें ये जो उड़ती हुई मक्खी दिखाई दे रही है ये कोई रियल मक्खी नहीं बल्कि एक फ्लाइंग करता हुआ रोबोट है। <laughs> क्यों जनाब सरप्राइज हो गए? आप इस फ्लाई को इसके रिमोट कंट्रोल की मदद से एक ही चार्ज में 8 मिनट तक उड़ा सकते हैं और जनाब ज्यादा भी नहीं 100 मीटर तक की रेंज तक इसे इजीली उड़ा सकते हैं। और इसके क्रैश प्रूफ डिजाइन की वजह से आप इसे अपने घर के अंदर और बाहर कहीं भी बिना डरे उड़ा सकते हैं। यह 10 ग्राम का भी नहीं होता, लेकिन उड़ते हुए किसी रियल फ्लाई से कम भी नहीं लगता। सच में यार काफी कातिलाना इनोवेशन है। काश ये हमें इनकी तरह एक रुपए में ही मिल जाता। क्या एक रुपए में? जी हाँ जनाब, हम आपके लिए काफी मेहनत करके ऐसे डील्स और डिस्काउंट कूपन कोड के साथ लाते हैं, जिससे आप amazon फ्लिपकार्ट जैसी शॉपिंग साइट से भयंकर डिस्काउंट में सामान खरीद सके। अगर आपको नहीं पता तो गाइस मैं आपको बता दूं, हमारे Telegram channel पर डेली ऐसी डील्स अपलोड होती रहती है, जिसका अभी तक आपने फायदा नहीं उठाया तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर पिन कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक करके हमारे Telegram channel को ज्वाइन करके इसका पूरा फायदा उठाओ। अरे ये क्या इतना बड़ा सांप कहाँ से आ गया? क्या आपने कभी इतना बड़ा सांप देखा है? लेकिन जनाब ये कोई रियल सांप नहीं है, बल्कि एक ROBOTIC स्नेक है, जो कि लगभग 50 फुट लंबा और 2000 पाउंड का होता है। क्या आप में इतनी हिम्मत है कि आप इस सांप के ऊपर बैठ सके? जी हाँ गाइस, इसको इसी तरह से डिजाइन किया गया है कि इसके ऊपर ड्राइवर बैठकर राइड भी कर सकता है। साथ ही इसके ड्राइवर के हाथों में जॉयस्टिक भी लगा होता है, जिससे वो इस जियांट स्नेक को अपने अकॉर्डिंग मूव करा सकता है। और ये ROBOTIC स्नेक सिर्फ जमीन पर ही नहीं, पानी में भी आराम से मूव कर सकता है। इस तरह के जियांट स्नेक को देखकर तो किसी की भी हालत टाइट हो जाएगी। क्या होगा अगर आपके दोस्तों के सामने एकदम से इस तरह का जियांट स्नेक आ जाए? वाकई में ये दिखने में काफी खतरनाक है और अभी तक का सबसे बेस्ट इन्वेंशन भी है।
अब जरा इस मिनी चीते को भी देखिए, जिसे एम आई टी बायोमिमेटिक्स लैब के डेवलपर बेन केट्ज ने इन्वेंट किया था। ये एक काफी अल्टीमेट रोबोट है जिसमें चीते की शक्तियां मौजूद है। ये बिल्कुल एक रियल चीते की तरह बड़ी तेजी से भाग सकता है और ये रोबोट किसी भी ऑब्स्टेकल को आराम से क्रॉस कर सकता है। देखो कैसे ये ट्रेडमिल पर बड़े ही आसानी से भाग पा रहा है। ये रोबोट 10 माइल्स पर आवर की स्पीड से भी ज्यादा स्पीड से भाग सकता है और 16 इंच तक की हाइट तक जंप मार सकता है और साथ ही जनाब बैक फ्लिप्स भी मार सकता है। ये वास्तव में काफी कमाल का इन्वेंशन है जिसने सभी को सरप्राइज कर दिया है और इसकी पावरफुल शक्तियां इसे बिल्कुल एक रियल चीते जैसा ही बनाती है। अगर आपको ये चीता मिल जाए तो आप इससे क्या काम कराओगे, मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। अब जनाब इतने बड़े स्पाइडर से तो कौन नहीं डरेगा। क्या आप इतने बड़े स्पाइडर को उठाने का डेयरिंग रखते हैं? इस रोबोट को भी बिल्कुल एक रियल स्पाइडर की तरह ही डिजाइन किया गया है। जरा देखिए इसके मूवमेंट को, लग रहा है ना बिल्कुल एक रियल स्पाइडर की तरह। साथ ही आपको इसके फ्रंट साइड में कैमरा भी मिल जाता है जिससे आप किसी भी इंसिडेंट को रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप इस रोबोट को अपने स्मार्टफोन से ही कंट्रोल कर सकते हैं और अपने कई काम भी इससे करवा सकते हैं। इस स्पाइडर को बनाने के लिए भी थ्री डी डिजाइन का यूज किया गया है और इसमें लगे 18 मोटर्स की मदद से ये बड़े ही आसानी से किसी भी ऑब्स्टेकल जैसे स्टोन्स या फिर स्टेयर्स को क्रॉस कर सकता है। लेकिन जनाब क्या आपको अब इतने बड़े स्पाइडर को देखने के बाद नींद आने वाली है? सच में यार ये काफी कमाल का इन्वेंशन है जो कि अगर आपको मिल जाए तो आप इसका क्या करोगे? आपने अभी तक काफी तरह के ROBOTIC डॉग्स देखे होंगे, लेकिन ये उन सभी से हटकर एक कमाल का ROBOTIC डॉग है जो बिल्कुल एक रियल डॉग की ही तरह हरकतें करता है। आप इस रोबोट डॉग को इसके कंट्रोलर की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही इसमें रियल डॉग की ही तरह सभी इमोशंस भी होते हैं जिन्हें आप इसकी आइज में देख भी सकते हैं। साथ ही ये 14 किलो तक के वेट को अपनी पीठ पर आराम से उठाकर चल सकता है। और जनाब मैं आपको बता दूं, इसमें लगी होती है 12 मोटर्स जो इसके लेग्स को पावर देती है और साथ ही इसकी बॉडी को लचीला भी बनाती है। ये रोबोट डॉग देखने के लिए स्टेरियो कैमरा और थ्री डी लेजर मैपिंग का यूज करता है। इसके बॉडी मूवमेंट की वजह से यह बिल्कुल रियल डॉग की ही तरह लगता है, जिसे क्या आप अपना पालतू डॉगी बनाना चाहोगे? मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। चलो अब आप बताओ इस रोबोट को देखकर आपको किसकी याद आ रही है? जी हाँ गाइस, इस रोबोट को एक गोट का डिजाइन दिया गया है। ये रोबोट किसी भी रफ या फिर फ्लैट सरफेस पर आराम से चल सकता है और इसे स्पेशली भारी सामान को कैरी करने के लिए ही बनाया गया है। और ये ROBOTIC गोट 100 किलो तक के लोड को इजीली कैरी कर सकता है। इसकी बॉडी में ही हैंडल बार्स दिए होते हैं जिससे आप इसके ऊपर बैठकर कंट्रोल कर सकते हैं। जनाब मैं आपको बता दूं, इसमें हैंडल बार के अलावा जॉयस्टिक भी दी गई है। ये रोबोट कंस्ट्रक्शन साइट पर भारी सामान ट्रांसपोर्ट करने के लिए और एग्रीकल्चर फील्ड पर क्रॉप्स कैरी करने के लिए बनाया गया है। इसको देखकर आपको भी इसके ऊपर बैठकर राइड करने का मन जरूर कर रहा होगा, लेकिन कुछ भी हो ये वाकई में काफी कमाल का इन्वेंशन है। अब गाइज ये है दुनिया की पहली बायोनिक पेट केट। इस केट को एलिफेंट ROBOTIC कंपनी ने इन्वेंट किया है। ये केट खुद ही अपने आप को कंट्रोल करती है, मतलब जहाँ जहाँ आप जाओगे ये खुद ही आपके पीछे पीछे आ जाएगी और अगर आप इसको जाने को कहेंगे तो ये एक अच्छे पेट की तरह वापस भी चली जाएगी। जब आप इसे प्यार से सहलाएंगे तो ये अपने इमोशंस अपनी आंखों से बयां भी करेगी। और गाइज साथ ही इसमें आपको ऑटो चार्जिंग का भी फीचर मिल जाता है। और गाइज ये रियल केट की ही तरह TOY से भी खेलती है।
आपसे इंटरेक्ट भी करती है और आपका फेस देख सकती है और चल भी सकती है और आपसे बातें भी कर सकती है। इसके ये सभी फीचर इसे काफी यूनिक और स्पेशल बनाते हैं। और इसकी सबसे अच्छी बात, ये बाकी कैट्स की तरह गंदगी नहीं फैलाती। आखिर इस तरह का पेट किसे नहीं चाहिए होगा। तो गाइस कैसा लगा हमारा ये फ्री का रोलर कोस्टर? आपको इस रोबोटिक दुनिया का कौन सा इनोवेशन तबाही वाला लगा, कमेंट करके जरूर से बताना। और हमारे डील्स और डिस्काउंट को पाने के लिए पिन कमेंट में दिए Telegram channel को ज्वाइन जरूर से कर लेना। तो गाइस अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट चिड़ियाघर की सैर करने के दौरान, तब तक आप हमारी डील्स का फायदा उठाइए। तो गाइस एक साथ बोलो बाय बाय।